हेलो दोस्तों, क्या आपके पास भी डेल इंस्पिरॉन पचपन इक्कीस फिफ्टी फाइव ट्वेंटी वन सीरीज का लैपटॉप है, जिसको ऑन करने पर यहाँ स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से no boot device found, press any key to reboot the machine का एरर शो अप करता है? तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें? हेलो दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों जब भी आपके डेल इंस्पिरॉन सीरीज के लैपटॉप में इस तरीके से प्रॉब्लम आती है तो दोस्तों यहाँ मोस्ट ऑफली कॉमन प्रॉब्लम है इस लैपटॉप में। सो दोस्तों इसे चेक करने के लिए कि यह प्रॉब्लम किस वजह से शो अप हो रही है, जिसके लिए दोस्तों कोई भी की प्रेस करें, आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। उसके बाद फंक्शन की एफ टू बटन प्रेस करें, आपके सामने बायस सेटअप सेटिंग ओपन होंगी, जिसमें हमें हमारे सिस्टम में जो भी एस एस डी या हार्ड डिस्क इंस्टॉल है, जिसमें हमारे लैपटॉप में विंडोज़ इंस्टॉल है, उसकी प्रॉपर्टीज चेक करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं मेन मेनू ओपन है, जिसमें आपको system time and date, BIOS version, product name Inspiron double five two one, service tag, assist tag, C P U type I five third generation. Then यहाँ पर आपको most important fixed H D D, जहाँ पर नॉट डिटेक्ट का एरर यदि आपको शो अप करता है तो दोस्तों जो भी आपके लैपटॉप या में एस एस डी या हार्ड डिस्क इंस्टॉल है वहाँ डिटेक्ट नहीं हो रही, जिसकी वजह से यह प्रॉब्लम शो अप हो रही है। और यदि दोस्तों यहाँ पर आपकी हार्ड डिस्क डिटेक्ट होने के बावजूद भी यह एरर शो अप करती है तो दोस्तों इसके लिए आपको बी डबल ओ टी वाले ऑप्शन में इंटर करके जहाँ पर भी सिक्योर बूट, यहाँ पर बूट लिस्ट ऑप्शन जहाँ पर आप देखेंगे यू एफ आई है, यहाँ पर लेगेसी सेलेक्ट करें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बट दोस्तों इस कंडीशन में यदि आपकी हार्ड डिस्क या एस एस डी not detect वाला एरर शो अप कर रहा है तो दोस्तों इसके लिए आपको आपके लैपटॉप को ऑफ करना है। Then यदि चार्जर कनेक्ट हो तो इसे भी डिस्कनेक्ट करें। Then back side में दोस्तों इसके बैक पैनल को स्क्रू को ओपन करें। Then इसमें चेक करना है जहां पर एसएसडी या हार्ड डिस्क इंस्टॉल होती है वहां प्रॉपरली कनेक्ट है या नहीं। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर रैम इंस्टॉल है और यहाँ पर एसएसडी इंस्टॉल है जो कि प्लग आउट हो चुकी है। दोस्तों इस मॉडल में मोस्ट ऑफली यदि आप एसएसडी इस तरीके से कनेक्ट करते हैं जैसा कि मैं आपको अभी दिखाने जा रहा हूँ, दोस्तों यहाँ एसएसडी कनेक्ट तो हो जाती है, बट यहाँ पर बैक साइड में जो उसके सपोर्टिंग स्क्रू है यदि वह नहीं लगे होंगे तो दोस्तों जब भी आप आपके लैपटॉप को ट्रेवलिंग में या अदरवाइज कैरी करोगे तो यहाँ एसएसडी कुछ इस तरीके से प्लग आउट हो जाएगी और आपके लैपटॉप में कुछ इस तरीके से एरर शो अप होगी। सो दोस्तों आपने जो भी हार्ड डिस्क या एसएसडी आपके लैपटॉप में इंस्टॉल है उसको प्रॉपरली कनेक्ट करें। कुछ इस तरीके से प्रॉपरली कनेक्ट करके आपको जो एसएसडी या हार्ड डिस्क के बैक पैनल के स्क्रू है वहाँ प्रॉपरली प्लग इन करना है, because ये आपके हार्ड डिस्क या एसएसडी को प्लग आउट नहीं होने देंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। देन दोस्तों देन दोस्तों लैपटॉप ऑन करके जहाँ पर बायस सेटअप में आप चेक करें कि यहाँ शो अप हो रही है या नहीं। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं फिक्स्ड एचडीडी जहां पर कंसिस्टेंट एसएसडी एक सौ अट्ठाईस जी बी शो हो रही है। और दोस्तों यदि यहां पर आप प्रॉपरली हार्ड डिस्क या एसएसडी कनेक्ट करने के बावजूद भी यदि आपकी हार्ड डिस्क और एसएसडी शो अप नहीं हो रही है, सो दोस्तों आपकी हार्ड डिस्क या एसएसडी फॉल्टी है, न्यू या अदर चेंज करके चेक करें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। जैसा कि आप दोस्तों देख पा रहे हैं यहाँ पर फंक्शन की F10 बटन प्रेस करें, देन एंटर करें, आपका लैपटॉप ऑटोमेटिकली रिस्टार्ट होगा और दोस्तों आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों इसी तरह आसान एंड यूनिक ट्रिक सीखने के लिए हमारे साथ बने रहे। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर एंड यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching.